नमश्कार दोस्तू मैं हूँ आलोक, स्वागत है आप सभी का, आप सभी के अपने ही यूटूब चैनल आलोक्स ब्लॉग पर दोस्तो बिटर लो आ दो के अंदर फूलों की बहार आती हमारे गार्डेन के अंदर जो पूरे साल भर साद ही देखने को मिले इस सीजन के अंदर इतने सारे फ्लावरिंग प्लांट अब आने लगे हैं कि अगर हम सारी वेराइटीज को लगा लें तो हमारा गार्डेन गार्डेन कम बलकि एक खुबसूरत सा जो है फ्लावर बेड जो है वो बन जाएगा तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं अपना जो फ्लावरिंग अरेंजमेंट है मतलब ये विंटर फ्लावरिंग प्लांट को रखने का जो तरीका है अभी जिस तरीके से मैंने इनको रख रखा है वो दिखाऊँगा और साथी साथ मेरे गार्डेन के अंदर क्या चल रहा है कि इन प्लांट के अंदर फ्लावरिंग सुरू हो गई है किस में जो है आगे चल कर अच्छे ब्लूम्स आने वाले हैं वो सब आप लोगों को इसी वीडियो के अंदर दिखाऊँगा वीडियो में लास्त तक बनी रहिएगा पसंद आ जाए तो लाइक कमेंट और शियर भी जरूर कीजेगा चैनल पर न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वैल आइकन को जरूर प्रेस कीजेगा जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले मैं बिल्कुल इधर से सुरू करता हूँ यहाँ पर जो है यहाँ पीछे की साइड में यह मेरे वो पेरेनियल प्लांट्स रखे हुए हैं जिनके अंदर फ्लावरिंग जो है अब रुख गई है तो मैंने इनको सबसे पीछे की साइड में रख दिया है आगे ये दो प्लावर्ट मेरे अगेव के रखे हुए हैं और यहीं से फिर उसके बाद मैंने अपने winter flowering plants को रखना सुरू कर दिया है यह देखे बहुत ही प्यारा hybrid viscous जो है वो pink color का खेला हुए है और यह red color के हैं इसमें तो कई सारे flowers एक एक साथ जो है वो आते रहते हैं इसके अलमा इसके आगे जो है मैंने अपने रोज के प्लांट रखे हुए है यह orange color का है यह बहुत ही big size का जो है maroon color का flower इसके अंदर आता है और दो flowers जो है इस टाइम पर खेले हुए है इसके अलमा यह कस्मेरी रोज है इसमें तो बहुत सारी branches जो है वो खेली हुई है एक सा मिले थे पहली बार जो है एक बंच पूरा जो है वो pink color का खेला है फिर उसके बाद इस side में मैंने अपना point sheet यह रखा हुआ है इसके अंदर red leaves जो है बिलकुल नजदीक से दिखाता हूँ दिखे आना सुरू हो गई है फिर यह प्रैमुला का प्लांट है जिसे प्रेम रोज भी बोला जाता है बहुत ही सुंदर बंचेज में फ्लावर आते हैं इसके अंदर यह देखिए यह इसका pink color है और यह dark red color है फिर उसके बाद यहाँ सिनेरिया है सिनेरिया जब मैं ले के आया था नरसरी से इसमें जो है फ्लावर बट्स बन गई थी इस वज़ा से मैंने इन अच्छे से ग्रो करता है तो अगर आपके पास ऐसा गार्डेन के अंदर कोई हिस्सा हो तो आप वहां पर लगा लीजिए मेरे कुछ प्लांट्स में स्पाडर माइट का अटेक हुआ था थोड़े बहुत जो है असर उसका जो है मुझे लगता है इस पर भी हुआ है उसके से बहां तक पूरा ये मतलब 8-10 गमले जो है वो पूरे क्रिसेंथमम के रखे है मैंने फिर इधर थोड़ा धूप का माती है इस वज़े से मैंने थोड़ा शेडी एरिया में ग्रो करने वाले पौधे जो है इस साइड में रख दिये हैं ये आपका बीगोनिया का प्लांट आँगे तो अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी उसके बाद यहां क्रिसेंथमम के आगे यहां मैंने यह पूरी रो अपक्ति स्यल्विया की रख् हुरी है Selvia मेंने काफी अच्छे ग्रो कर रहे हैं और इस बार Selvia में जो है वो रेड के साथ जो है वाइट भी एक कलर मिला है एक जो है औरेंज और वाइट का कॉंबिनेशन मिला है और एक डिक मेरी है उनक लर का मिल गया मुझे उसके आगे यहाँ पर जो है उनको flowering के लिए तयार करना है तो में भी जो है वो जन्वरी में flowering पर आभी जाएंगे यहां डेंथस जो है एक दो तीन चार पांच और छे गमले हैं मेरे पास और इस बार संयोग से जो है यह जो है वो different color के मिले हुए है थोड़ा थोड़ा पिंक के अंदर जो है अलग-अल बर्बीना का plant है बर्बीना में दो pot red है एक यह white color का है एक यह dark purple है और एक यह light purple color का है फिर उसके बाद red मतलब red जो है वो 3-4 pot हो जोगे हैं फिर यहां सबसे आगे वाली रो में यह सारे renunculus के plant है renunculus मैंने bulb से grow करा था और इसकी video भी आप लोगों के साथ share की थी और मैंने फिर से जो है उसी seller उन्ही seller से जो है फ्रीशिया की bulb ली है ट्यूलिप की bulb ली है और आपका कला लिली की bulb ली है तो जब भी मैं लगाऊंगा तो आप लोगों के साथ जरूर share करूंगा उनकी germination rate का दोबारा order कर दिया तो यह renunculus के छे color हैं चार spot के अंदर लगे हैं और दो जो है spot के अंदर थोड़ा late grow कर रहे हैं पता नहीं क्यों लेकिन यह जो है ज्यादा घने grow कर रहे हैं यहां से इसके पीछे वाली रो में यह सारे marigold के plant है marigold यह मैंने बाद में लगाए थे बिल मैंने pinching अगरा करके काफी बुसी जो है बना ही लिया है इनको फिर यहीं से marigold की jafri variety जो है यह पूरी मैंने अपने रखी हुई है और इनके seeds भी मैंने grow करे थे निकाल निकाल के तो सारे बहुत अच्छे से grow भी हो गए हैं तो यह सारे marigold है jafri variety के इसमें काफी variety जापक का एक plant जो है वो continuously flowering कर रहा है बाकी के अंदर जो है वो buds बन रही है और कितनी healthy है यह plant यह आपको देखने में ही लग रहा है इसके पीछे भी सारे जो है क्रिशनतफम रखे हुए है फिर यहाँ पर यह calendula के आगे यह ester मैंने रखे हुए है ester का यह plant बहुत ही जादा healthy है में भी सायद यह variety भी अलग है बाकी इनके अंदर देखे है खूप सारी buds बन गई है यह flowering पर जल्दी ही आ जाएंगे एक plant यह थोड़ा marilla सा था लेकिन देखिए care करने की वज़े से अब यह भी थोड़ा healthy सा जो है वो grow कर रहा है फिर इधर पीछे marigold जो है वो king size के जिस सारे ही viscousी रखे हुए है इधर भी और यहां पर यह dog flowers के सारे plant है dog flower में जो है अभी दो मेरे पास खिलने वाले हैं एक खिल रहा है यह dark pink कलर है और यह भी dark pink है यह थोड़ा सा अलग shade दिख रहा है और maybe side यही वाला color इसके अंदर मेरा एक plant इसका मर गया था वरना मेरे पास 5 होते मैंने जितने भी plant लिये थे यही एक ही plant मेरा जो है वो खराब हुआ था इसके बाद यह मेरे सारे petunia है petunia अब ठोड़ा घने हो रहे हैं और यहां से यहां तक जिस सारे किपलारे petunia रखे हुए petunia में अभी एक plant यह नहीं खिला हुआ है और अगर देखा जाए तो यह वाला एक plant परपल खिला हुआ है परपल में ही यह थोड़ा अलक्षा शेड है यह pink का star petunia है सबसे खूबसूरत star petunia ही देखने में लगते हैं यह red color का खिल रहा है यह भी purple में जो है वो थोड़ा अलक्षा शेड है white मेरे पास पिछले साल न plant है और यह red color है इसके अंदर अभी flower नहीं आए है और मैंने मेरा एक plant जो है वो शीट से भी ग्रो हुया है यह क्रिसंथमम का जो पॉड़ था इसी के अंदर यह शीट हो गया में भी साइथ pink color का star petunia है यह काफी बढ़िया healthy grow कर रहा है तो इधर petunia है और यहां सारी यह ग planting के बाद जो है मैंने इसमें थोड़े रंडे वगएरा मांद की इनको सीधा कर दिया और आप जब यह flowering कर रहे हैं तो देखिए जो है बहुत ही खूपसरा flowering इनके अंदर आ रही है यह permanent flowering plant है इधर यह गजानिया है सारे और इधर जो है पैंजी तो मैंने आप लोगों क यहां सा मुझे लग रहा है बहुत चोटी चोटे flowers के अंदर आ रहे हैं उसके बाद लास्ट में यहां पर जो है यह ornamental cabbage के plant है ornamental cabbage जो है वो देखने में बहुत खूपसूरत लगती है पिछली बार मैंने दो पौधे रखे थे इस बार मैंने तीन लगाए हुए है और अगर इसी सीजन में कैसे दो बार फ्लावरिंग ले सकते हैं वो वीडियो आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूँगा यहां सीडलिंग सारी रखी हुई है यह डेजी की है यह आपकी 5-6 प्लांट ग्रो हुए है मिनी डहलिया है यह आपका शूइड विलियम का है यह फ्लॉक्स मैंने अभी शेयर किया था वीडियो यूफोर्विया मिली तो यह है जो है बिंटर गार्डिन का मेरा अरेज्मेंट मैंने इस तरीके से पूरी रो जो लगा रखी है अब यह देखने में काफी जादा खूबसूरत लग रही है वरना ऐसे बेतर्तीव जब सारे प्लांट र देखने को मिलें क्योंकि मेरी ग्राउन फ्लावरिंग जो है वह बच्ची हुई है फिर भी देखिये जो है मैंने काफी सारे जो है विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स जो है वह लगा लिए हैं कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्षन में जाका जरू बताइएगा ऐसी किसी न